क्या आपने कभी सोचा है कि पालक पनीर तीन मिनट में बन सकता है? तो चलो बनाते हैं पालक पनीर को तीन मिनट में। तो हम अपनी गैस को रखेंगे बिल्कुल हाई फ्लेम पे। इसमें हमने डाला जीरा, लहसुन और फिर प्याज और इसे हाई फ्लेम पे ही रखेंगे और अच्छे से पकने देंगे। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा, फिर हम इसमें अपनी टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे। प्यूरी ऐड होने के बाद उसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे ही थोड़ा सा बॉईल आने लगेगा तो मैं अपने मसाले इसमें ऐड कर दूँगी, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट है हल्दी, मिर्च और नमक। नमक हम इसलिए डालते हैं जिससे टमाटर अच्छे से पक जाए, उसके बीज अच्छे से गल जाए। उसके बाद मेरा कल दूध फट गया था तो उसका थोड़ा सा पनीर बचा था तो मैं पनीर इसमें ऐड कर दूँगी और उसके बाद मैं ऐड कर दूँगी अपना पालक का पेस्ट। पालक का पेस्ट बेसिकली कैसे बनाया है? पालक को उबाल के और मिक्सी में ग्राइंड करके एक बारी। उसके बाद इसको एक अच्छा सा बॉईल लगने देंगे हाई फ्लेम पे और जब तक ये बॉईल लग रहा है बहुत अच्छे से, तब उसी टाइम में मैं क्या करूँगी, अपने पनीर के क्यूब्स को जो है एक बार डीप फ्राई कर लूँगी, जिससे वो थोड़े से क्रिस्पी हो जाएँ और अंदर से सॉफ्ट हो जाएँ। तो अभी पहले मैंने फ़र्स्ट क्यूब डाला है चेक करने के लिए कि जो ऑयल है वो उतना हॉट है या नहीं है। जब आप ये काम करें तो बहुत केयरफुल होके करें, क्योंकि क्या होता है पनीर के अंदर ना पानी होता है और जब आप उसे हॉट ऑयल में एकदम डालते हैं तो क्या होता है कि वो रिएक्ट करने लगता है और बहुत तेज़ तेज़ पानी के बुलबुले छूटने लगते हैं। बट केयरफुल के साथ अगर आप देखेंगे तो कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है और यही तो हमको चाहिए था। ऐसे करके मैंने धीरे धीरे अपने सारे क्यूब्स को आराम आराम से फ्राई कर लिया, डीप फ्राई कर लिया, जिससे कि वो बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट हो जाए। और काफ़ी केयरफुल थी मैं इसको करते हुए। तो ये एक पॉइंट है जिस पे ये जो पनीर को हम डीप फ्राई कर रहे हैं, हमें काफ़ी कॉशियस रहना है और इसमें कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। माना हम ये पनीर को तीन मिनट में बनाना है, बट इस पॉइंट पर थोड़ा आराम से करना। फिर जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएँगे सारे क्यूब्स, तो हम सिंपली इनको अपने पनीर पालक के पेस्ट में डाल देंगे, जहाँ पे हमारा पालक जो है वो डबल बॉईल हो चुका है ऑलरेडी। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आ रहा है। ऐसी और रेसिपीज़ के लिए, जल्दी बनने वाली रेसिपीज़ के लिए प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.